Hello students, welcome back to my channel. I hope बहुत बढ़िया होंगे आप सभी। And now I am going to start our next lesson 13, that is punctuation of class second and page number is 90। और इससे पहले हमारा सारा worksheet, chapter, test paper, comprehension upload है। आप जाकर के प्लेलिस्ट के अंदर सर्च आउट करना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं पंचुएशन। लेकिन इसका मीनिंग क्या होता है बच्चों को ये भी तो पता होना चाहिए ना। तो हम हिंदी के अंदर एक चैप्टर करते हैं जिसका नेम होता है विराम चिन्ह, कि कहाँ हमने थोड़ा सा विराम देना है, कहाँ फुल स्टॉप लगाना है, कहाँ क्वेश्चन मार्क लगाना है, कहाँ थोड़ा सा ठहराव करना है, कहाँ पर इंटेरोगेटिव साइन अप्लाई करना है। हिंदी में तो हम इसको अच्छे इजीली कर लेते हैं, अब हम इसको इंग्लिश में सीखेंगे। जैसे इसने दिया हुआ है, Zara recently went to an adventure camp, camp के ऊपर चली गई है। She has written a letter to her friend Aditi, और उसने अपनी फ्रेंड अदिति को एक लेटर लिखा, telling her all about it. Read the letter carefully, हमने केयरफुली इसको रीड आउट करना है। Do you feel there is something missing in it, और हमने बताना है कि इसके अंदर क्या क्या मिसिंग है। अब मिसिंग क्या होगा, जो हमारा चैप्टर का नेम है पंचुएशन ही मिसिंग होएगा, ताकि इसके थ्रू आपको करवाया जा सके। और इस सारा का सारा लेटर दोबारा बच्चों को यहाँ पर लिख के लाना है एज आ होमवर्क, ठीक है। टीचर यहीं पे उनको बताएगा कि क्या इसके अंदर कमी है, बताने के बाद बच्चे अपने आप उसको रिकवर करके लाएंगे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर दिया हुआ है डियर अदिति, ये तो है ठीक लाइन। फिर है हाउ आर यू डूइंग। अब उसने क्वेश्चन पूछा है, लेकिन डूइंग के पीछे क्या नहीं लगाया था, क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया था। ये मैंने लगाया हुआ है, आपको शायद दिखाई दे रहा हो, ये देखो, हाउ आर यू डूइंग। फिर है लास्ट वीक, लास्ट वीक के बाद आ जाएगा comma. I went to Shimla for an adventure camp. Camp के बाद इसने फुल स्टॉप नहीं लगाया था, जो कि मैंने लगा दिया है, क्योंकि लाइन ख़त्म होने के बाद फुल स्टॉप होता है। जहाँ हम किसी से कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो इंटेरोगेटिव साइन आता है, जब थोड़ा सा ठहराव होता है, स्टॉप हो जाते हैं, तो कोमा आ जाता है। I had a great time there, तो यहाँ पर क्या आएगा, full stop. I did many adventure activities, फिर यहाँ पर दोबारा से full stop. I went on a trek, फिर फुल स्टॉप हो जाएगा। आई डिड जोबलिंग, पैराग्लाइडिंग, यहाँ पर कोमा आ जाएगा। एंड ऑल्सो रॉक क्लाइंबिंग, फिर यहाँ पर फुल स्टॉप होगा क्लाइंबिंग के बाद।
इन द इवनिंग, इवनिंग के बाद कोमा आ जाएगा। We had a bonfire and everyone sing and danced, तो डांस के बाद full stop. I have made some new friends there, there के बाद क्या हो जाएगा? Full stop. सेकेंड स्टेंजा है how are you sending spending your holidays, तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क आएगा हॉलीडेज के बाद, क्योंकि उसने सामने वाले ने क्वेश्चनिंग की है। I can't wait to see you and show you the pictures, pictures के बाद आएगा full stop. Have you completed your holiday homework, क्या तुमने कंप्लीट कर लिया अपना छुट्टियों का काम, तो फिर क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। Your lovingly Zara. ये सारा का सारा हो गया हमारा, और ये आपको एज it is यहाँ पे राइट करना है आफ्टर अप्लाइंग पंक्चुएशन मार्क। सारे के सारे मार्क अप्लाई करने के बाद आपको दोबारा से राइट कर देना है। ये बच्चे खुद कर लेंगे और यहाँ पर हमने करवाई दिया। अब हम कुछ आगे सीखते हैं। ये है फुल स्टॉप, क्वेश्चन मार्क और एक्स एक्सक्लेमेशन मार्क, ये हमने देखना है। फुल स्टॉप क्या होता है, बस ऐसे फुल स्टॉप लगा दिया, लाइन ख़त्म हो गई। क्वेश्चन मार्क कैसे होता है, इस तरह से, और एक्सक्लेमेटरी साइन कैसे होता है, एक लाइन लगा के नीचे बिंदी। दोबारा देखिए, ये फुल स्टॉप हो गया, ये क्वेश्चन मार्क है, ये एक्सक्लेमेटरी साइन है। फुल स्टॉप कब होता है, जब हमारी बात खत्म हो जाए, सेंटेंस पूरा हो जाए। क्वेश्चन मार्क कब होता है, जब इंटेरोगेटिव हो, कोई हमसे क्वेश्चनिंग कर रहा हो, क्या वाला हो। और एक्सक्लेमेटरी कब होता है, जब आ, कोई एक्साइटमेंट हो, स्ट्रॉन्ग फीलिंग हो, या हम सरप्राइज हो जाएं। जैसे कई बार कह देते हैं ओ एम जी, तो ये क्या है, सरप्राइज फीलिंग है, स्ट्रॉन्ग फीलिंग है, एक्साइटमेंट है, तो हम लगा देते हैं। जैसे हाय या फिर हुर्रे, या फिर आप कह सकते हो इसी के अंदर देखते हैं, हाँ ये आउच, आहा, हे, ऐसे ऐसे वर्ड्स के साथ क्या लगाओगे आप, एक्सक्लेमेटरी साइन, जिसके अंदर एकदम डिज़ायर वाली स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ जाए। इसके अंदर थ्योरी दी हुई है और उसके मीनिंग मैंने बताई दिए हैं आपको। इसने बोला है वाइल स्पीकिंग we pose, हम थोड़ा सा ठहराव लेते हैं, पोज लेते हैं या फिर स्टॉप हो जाते हैं and change the tone of our voice to make our self clear, मतलब कि हम अपने आप को क्लियर वॉइस दिखाने के लिए ऐसा करते हैं। This helps people understand what we are saying, तो इससे लोगों को समझ में आ जाता है कि हम क्या कहना चाहते हैं। In the same way when we write we use punctuation mark to make our writing clear and meaningful. जब हम लिखते हैं तभी भी इनका यूज़ करते हैं, जब हम बोलते हैं तो भी इनका यूज़ करते हैं। Full stop at the end of statement के साथ लगेगा और question mark at the end of a question, questioning के साथ लगेगा, और एक्सक्लेमेटरी साइन कहाँ लगेगा, सरप्राइज हो, शौक हो, एक्साइटमेंट हो, स्ट्रॉन्ग फीलिंग हो, तब हम ये लगा देंगे।
अब आपको दो एग्जाम्पल दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन बच्चे कहेंगे कि यहाँ पे आउच के बाद भी लगा दिया और what a wonderful place के बाद भी लगा दिया। अब बच्चों को कैसे पता लगेगा कि पूरे के पूरे सेंटेंस के बाद लगाना है या एक वर्ड के बाद लगाना है। अभी तो चल जाएगा क्योंकि क्लास सेकंड है, लेकिन जब ये बच्चे बड़े होंगे तब इनको देखने को मिलेगा कि पूरे के पूरे सेंटेंस के बाद अगर लग रहा है तो वह एक्सक्लेमेटरी साइन है, अगर एक वर्ड के बाद लग रहा है तो वो इंटरजेक्शन है। वो अलग अलग चैप्टर हो जाएगा, लेकिन अभी ठीक है बच्चों के लिए। अब हम करते हैं एक्सरसाइज स्टार्ट, बहुत होगी थ्योरी। तो इसके अंदर क्या दिया हुआ है, rewrite this sentences using suitable punctuation mark. Okay, the children are learning taekwondo. दिखाई दे रही, दिखाई दे रहा होगा आपको पिक्चर के अंदर ताइक्वांडो सीख रहे हैं, गर्ल्स को तो सीखना ही चाहिए अपनी सेफ्टी के लिए। तो इसके बाद इन्होंने फुल स्टॉप नहीं लगाया था, वो मैंने लगा दिया, लेकिन आपको यहाँ पर पूरा का पूरा ये सेंटेंस राइट करना पड़ेगा। सेकंड है the class picnic is next Sunday, यहाँ पर भी फुल स्टॉप आएगा। Do you like reading stories and poem, यहाँ पर आ जाएगा क्वेश्चन मार्क। अलास, यहाँ पर आना है आपका exclamatory sign. Have no more money, what to do, what do we do, यहाँ पर आएगा क्वेश्चन मार्क। फिर are there any more chance of our winning, क्या और चांस है हमारे जीतने की, क्वेश्चन पूछा है तो इंटेरोगेटिव आ जाएगा। And have you read the story of Mowgli, तो यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क। बच्चे तो पढ़ते भी हैं, देखते भी हैं, मोगली मोगली करते रहते हैं। तो ये हो गया हमारा ए पार्ट कंप्लीट। और सारा आप यहाँ पर राइट कर ज़रूर कर लेना क्योंकि मैंने किया हुआ नहीं है, जस्ट सिंबल लगाकर दिखाया हुआ है आपको। सेवन्थ है how beautiful this valley is, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्सक्लेमेटरी साइन, कितनी ब्यूटीफुल है, मतलब कि उसको सरप्राइज हो रहा है। लास्ट हो जाएगा our team lost the match because of poor batting, क्योंकि बैटिंग कैसी थी उनकी, बहुत ही ज़्यादा पुअर लगा लो, तो फुल स्टॉप हो जाएगा। अब हम करेंगे नेक्स्ट इसका कोमा, कोमा लगाना सीखेंगे। We use comma to separate word in a list. जब हमारे पास कुछ लिस्ट होती है, जैसे लिस्ट लगा लो, हम हमारे घर से लगा लो, रसोई का सामान लेके आना हो, राशन का लेके आना हो, तो मम्मी हमको लिस्ट बना के देती है, शुगर, राइस, घी, दालें, मैगी, चिप्स, कोल्ड ड्रिंक, ये वो, ठीक है। तो बीच में क्या आता है उनके, फिर कोमा आता है ना, तो वो सेपरेट कर देते हैं लिस्ट के अंदर। वो एक पैसेज की तरह या फिर एक सेंटेंस की तरह दिखाई नहीं देता, उसके अंदर कोमाज होते हैं, तो वो अलग-अलग चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। We normally don't put a comma before and in a list. अगर एंड लगा दिया तो ठीक है, एंड नहीं लगाया तो आपको कोमा लगाना है। ऐसे नहीं करना आपको I need a pencil and pen and sharpener and eraser and notebook, bar bar and नहीं लगाना। एंड को रोकने के लिए हमने क्या यूज़ करने हैं, comma.
और इसने बोला है we also use a comma to separate the name of person who is being addressed from the rest of the word in the sentence. अगर हमने किसी इंसान को एड्रेस करना हो तो हम उसका नेम ले करके फिर कोमा लगा देंगे, बाकी सेंटेंस बाद में राइट करेंगे, जैसे कि ये दिखाया हुआ है। अब हम करेंगे इसका बी पार्ट। इसमें दिया हुआ है punctuate the sentences using question mark, full stop and exclamatory mark. First है माई मदर लव्स गार्डनिंग, तो यहाँ क्या आ जाएगा फुल स्टॉप। सेकंड है what a thrilling movie it was, बहुत ज़्यादा थ्रिलिंग थी, उससे खुशी हुई, आनंद महसूस हुआ, तो एक्सक्लेमेटरी साइन आ जाएगा। Football is my favourite game, full stop हो जाएगा। When is your birthday, question mark होगा कि तुम्हारा बर्थडे कब है, क्वेश्चनिंग की है। हुर्रे, हुर्रे के बाद एक्सक्लेमेटरी साइन और लास्ट में आ जाएगा full stop. We have won the match. Six हो जाएगा what are your hobbies, question mark आएगा, उसने क्वेश्चनिंग की है कि कौन सा है आपका। What a brilliant catch, क्या आ जाएगा एक्सक्लेमेटरी साइन, क्योंकि जब भी मैच देख रहे होते हैं और एक एकदम सिक्सर लग जाए तो ऐसा ही सरप्राइज होता है कि बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो जाती है। और अब है सी पार्ट में insert commas in this sentences. हमने कोमा लगाने हैं क्योंकि इसने बहुत सारे वर्ड एक साथ बोल दिए हैं। तो जैसे है mister Jagat knows English, Hindi, French, German, Urdu and Sanskrit. अब एंड लगा दिया, ये तो ठीक है लास्ट वाला, ठीक है, लेकिन बाकी जो है उनके अंदर कोमा लगाना ज़रूरी था। वो एक सेंटेंस नहीं है, वो एक पैसेज नहीं है, वो अलग अलग लिस्ट के अंदर सेपरेट करने हैं हमको। तो क्या इंग्लिश के बाद कोमा, हिंदी के बाद, फ्रेंच के बाद, जर्मन के बाद क्या आ जाएगा, कोमा आ जाएगा। और ये लाइन आपको यहाँ पर राइट करनी है। फिर है there was a pen, pencil, some book. Pen के बाद भी आएगा कोमा, पेंसिल के बाद भी आएगा। फिर है I went sightseeing with, uh, Riku, Vineet. अब देखो लास्ट वाले दो बच्चे हैं उनके साथ तो आ गया कोमा, लास्ट वाले दोनों के बीच में तो आ गया एंड, और यहाँ पे लगा देने हैं हमने कोमा। फोर्थ है I packed biscuit, cake, sandwich and an energy drink. And लगा दिया फिर तो ठीक है, अगर एंड नहीं लगाया तो क्या लगाने हैं आपको, कोमे लगाने हैं। शंकर, शंकर के बाद कोमा आएगा। Why do you look so sad today. फिर है dad, can I go out and play with my friends. ये डैडी को कर रहा है और इंडिकेट कर रहा है, एड्रेस कर रहा है, तो डैड के बाद कोमा आ जाएगा। बाकी आप ये राइट कर लेना, हाँ, जो भी आपको स्पेस प्रोवाइड किया गया है। डी में देखिए क्या दिया है, write the name, names of five things you will find in this place, make complete sentence, do not forget to use comma.
क्लासरूम, क्लासरूम में आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं, तो मैंने लिखा duster, chair, comma, desk, desk, comma, फिर चाक। आप बहुत सारे लिख देना। ये बच्चे अगर होमवर्क के रूप में ये डी पार्ट करके लाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। मॉल के अंदर क्या देखते हैं हम, शॉप, गेमिंग जोन और कोमा लगा के बाकी आप अपने आप राइट कर लेना। फिर है यूअर होम, होम में होता है टीवी, फिर कोमा, सोफ़ा, स्टडी टेबल, बाकी आप राइट कर देना। पार्क, पार्क में क्या होता है, ट्रीज, स्लाइड, स्विंग्स। और रेलवे स्टेशन में ट्रेन, बुक शॉप और टी शॉप। इसके अलावा भी आप लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने करवाए हैं वही आप करते जाओगे। और बाकी का इसका चैप्टर हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर कंप्लीट। और A B C D part हो चुका है, बाकी आपका रह गया ई, एफ और जी, और शायद मिल जाएगा, हाँ जी तक ही है। ये तीनों पार्ट करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Be connected with me and share आप ज़रूर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। आप खुद भी सब्सक्राइब करके जाना और उनकी भी हेल्प करना। स्क्रीनशॉट लेने हैं तो ले सकते हो आप। Thank you.